Shobha delicious food में आपका स्वागत है फ्रेंड। आज मैं इमली की दो तरह की खट्टी मीठी चटनी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। एक जो जनरली हम घर में बनाते हैं और दूसरी जो बिल्कुल मार्केट स्टाइल की है, जो चाट वाले टिक्की वाले बनाते हैं, बिल्कुल वैसे ही यह चटनी खाने में बहुत ही चटपटा लगता है। इसे आप डिफरेंट टाइप की डिश के साथ यूज़ कर सकते हैं, दही बड़े के साथ, जैसे डिफरेंट टाइप की चाट के साथ। दोनों चटनियों को बनाने का तरीका थोड़ा बहुत डिफरेंस है एक दूसरे से। तो सबसे पहले है मेलोन सीड को हम हल्का सा भून लेंगे। बस ये थोड़ा सा फूलने लगे तो हम इसे गैस बंद करके निकाल लेंगे। तो फ्रेंड, मैं आज दो तरह की चटनी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो मैंने ये दो जगह 125 ग्राम 125 ग्राम करके मैंने इमलियाँ ले लिया है और ये सीड वाली इमलियाँ हैं। आप ये सीड वाले लें या सीडलेस इमली लें, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आप किसी भी टाइप का इमली ले लें। और उसे मैंने थोड़े से पानी में आधा घंटा पहले ही फूलने के लिए छोड़ दिया था। तो एक को हम साइड में रख देंगे। तो फ्रेंड, इमलियों को मैंने आधे घंटे पहले नॉर्मल पानी में डाल के छोड़ दिया था। नहीं तो मैंने गर्म पानी यूज़ किया है, नहीं इसे हम मिक्सर में ग्राइंड करेंगे, कोई झंझट नहीं। बस हम सिंपल तरीके से हाथों को अच्छे से धोएंगे और धोने के बाद इसे हाथों से अच्छे से मैश करेंगे। और मैश करने के बाद इसके सारे पल्प को हम अलग कर लेंगे और फाइबर को अलग कर लेंगे। आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से मैश कर लिया है। मैश करने के बाद हाथों से दबा दबा के इसे मैंने जितने भी इसमें फाइबर हैं उसे हम सेपरेट कर लेंगे, अलग कर लेंगे और करेंगे। आप देख सकते हैं फ्रेंड, मैंने पल्प को निकाल के अलग कर लिया है। फाइबर में अभी भी थोड़े से पल्प बचे हुए हैं, तो मैंने इसके लिए थोड़ा सा पानी इसमें डाल दिया है और इसे हाथों से फिर मैंने इसे मैश करके इसके जितने भी पल्प हैं इसको मैंने सेपरेट कर लिया है। सारे सीड को, फाइबर को मैंने अलग कर दिया है।
इसे भी हम पल्प में मिक्स कर देंगे। अब इसे हम अच्छे से छान लेंगे।
जाए तो मैंने इसके लिए एक छन्ना लिया है और एक बर्तन को मैं नीचे नीचे रख दिया है। स्पून से हमें धीरे धीरे करके ऐसे करके इसे चलाना है, जिससे कि जो भी इमली का पल्प हो वो नीचे चला जाए। और फ्रेंड, थोड़ा सा हम इस बर्तन में जिसमें पल्प था हम थोड़ा सा पानी मिला के इसमें डाल देंगे और हम इस तरह से करते हुए सारे पल्प को छान लेंगे। जो भी बचे हुए फाइबर थे वो हम सेपरेट कर लेंगे। अब छन्ने के बैक साइड में भी अगर पल्प हैं तो उसे आप हटा लें। आप देख सकते हैं कि ये जो इमली का पल्प है हमारा रेडी है। और बिल्कुल मार्केट स्टाइल में जो हमें चटनी बनानी है उसे भी हम बिल्कुल इसी तरीके से, इसी प्रोसेस से उसका पल्प जो है हम सेपरेट कर लेंगे। अब हम फर्स्ट मेथड से चटनी बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने गैस को ऑन किया है और पैन में मैंने थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल यूज़ किया है। रिफाइंड ऑयल हमें बिल्कुल थोड़ा थोड़ा ही डालना है, ज़्यादा बिल्कुल नहीं यूज़ करना है। इसमें डालेंगे हम थोड़ी सी हींग। हींग को थोड़ा मिक्स होने के बाद हम इसमें डालेंगे इमली का पल्प। और जो इस बर्तन में भी थोड़ा सा पानी डाल के हम जो पेस्ट या पल्प है इमली का उसे भी हम इसमें डाल देंगे। फ्रेंड, इस चटनी में हमें ऑयल का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है।
आप चाहें तो खजूर भी आप बॉईल करके पीस करके यहाँ पे डाल सकते हैं।
मैंने डाला है 150 ग्राम गुड़।
इसे मिक्स कर लें। अब एक एक करके सारे मसाले हम डाल देंगे इसमें। Red chilli powder half teaspoon, black pepper 1/4 teaspoon, salt normal salt half teaspoon, black salt 1 teaspoon, सौंफ क्रश किया हुआ हाफ टी स्पून, गरम मसाला 1/4 टीस्पून,
भुना जीरा पाउडर 1 टीस्पून,
कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर 1 टीस्पून। फ्रेंड, मैंने यहाँ जिंजर का पेस्ट का यूज़ किया है, अगर आपके पास जिंजर पाउडर हो तो आप यूज़ कर सकते हैं। अब हम डालेंगे मेलन सीड जो मैंने उसे भून के रखा हुआ था, और ये मैं डाल रही हूँ शुगर 50 ग्राम। तो फ्रेंड, मैंने गुड़ और शुगर दोनों का यूज़ किया है। गुड़ मैंने 150 ग्राम यूज़ किया है और शुगर जो है वो 50 ग्राम यूज़ किया है। इसे हम इसी तरह से चलाते रहेंगे। इस चटनी को हमें इसी तरह से धीरे धीरे करके गाढ़ा करना है। मैंने फ्लेम को भी लो रखा हुआ है और बीच बीच में मैं इसे मीडियम में भी कर दे रही हूँ। और इसी तरह से करते हुए इसे हमें गाढ़ा कर लेना है। फ्रेंड, आप इस चटनी को अब ये देख सकते हैं ये गाढ़ी हो चुकी है, तो आप इस चटनी को थोड़ा सा टेस्ट करके यहाँ पे देख लें कि सारा चीज़ खट्टी मीठी जो चटपटा एक टेस्ट होना चाहिए चटनी में, वो आपकी चटनी में है या नहीं है। और उसके बाद ही चटनी को आप नीचे, अगर ये चटनी में और चीनी लगेगी, अगर चटपटा टेस्ट नहीं है तो आप यहाँ पे चीनी और ऐड कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि ये चटनी जो है हमारी रेडी है, क्योंकि ठंडी होने के बाद ये चटनी जो है और गाढ़ी हो जाती है, तो इसके लिए मैंने थोड़ा सा इसे लिक्विड फॉर्म में ही उतारा है। तो फ्रेंड, अब हम मार्केट स्टाइल में इमली की चटनी बनाएंगे। तो इमली के पल्प में हम 400 ml water add करेंगे। अब हम गैस को ऑन करेंगे और इमली के पल्प में जो पानी मिला के हमने रखा हुआ था इसे हम डाल देंगे। और जितने भी मसाले हैं वो भी हम धीरे धीरे करके इसमें डाल देंगे। ये salt half teaspoon, black salt 1 teaspoon, black pepper 1/4 teaspoon,
भुना जीरा पाउडर 1 टीस्पून,
सौंफ क्रश किया हुआ half teaspoon, red chilli powder half teaspoon, Kashmiri मिर्च 1 टीस्पून।
मैंने फूड कलर यूज़ नहीं किया है, इसके बदले मैंने कश्मीरी लाल मिर्च को इसे कलर देने के लिए यूज़ किया है।
और ये मैंने गुड़ का यूज़ किया है 125 ग्राम गुड़।
1/4 टीस्पून गरम मसाला।
और ये अदरक का पेस्ट मैंने बिल्कुल बारीक पेस्ट मैंने 1 टीस्पून यूज़ किया है। 125 ग्राम मैं शुगर इसमें डाल दे रही हूँ। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और फ्लेम को मैंने लो और मीडियम के बीच रखा हुआ है। जब तक इसके मसाले जो हैं पकेंगे तब तक हम अरारोट को पानी के साथ मिला के एक सॉल्यूशन बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ 15 ग्राम अरारोट ले लिया है। आप चाहें तो कॉर्नफ्लोर भी ले सकते हैं। इसमें मैंने थोड़ा पानी ऐड कर दिया है। अब पानी डाल के इसमें हम एक सॉल्यूशन तैयार कर लेते हैं।
अरारोट को हम डायरेक्ट नहीं डाल सकते हैं, नहीं तो गुठलियाँ बन जाएंगी। चटनी का कलर चेंज हो चुका है, सारे गुड़ शुगर जितने भी हैं सब मेल्ट हो चुके हैं। और ये हम मार्केट स्टाइल में बना रहे हैं तो ये अभी बहुत पतला है।
अरारोट से गाढ़ी करेंगे। तो गाढ़ी करने के पहले, अरारोट मिक्स करने के पहले इसे हम आप इसे टेस्ट करके देख लें कि इसमें जो सही टेस्ट होना चाहिए खट्टा और मीठा का वो ठीक है कि नहीं है। अगर आपको कम लगे तो और शुगर या गुड़ आपको जो मन करे आप इसमें ऐड करके और एक चटपटा टेस्ट दे सकते हैं। अब धीरे धीरे करके हम इसमें अरारोट डालेंगे और इस चटनी को हम गाढ़ी करेंगे। मैंने सारा अरारोट इसमें डाल दिया है। अब इसे धीरे धीरे, मैंने फ्लेम को अभी लो रखा हुआ है, और इसे धीरे धीरे इसी तरह से चलाएंगे जिससे यह चटनी जो है धीरे धीरे गाढ़ी हो जाएगी। अब यहाँ पे हम डाल देंगे मेलोन का सीड और बस हमें इसे इसी तरह से चलाते रहना है। और आप देखेंगे फ्रेंड कि धीरे धीरे जो मैंने अरारोट का सॉल्यूशन डाला था इसके कारण ये गाढ़ी होने लगेगी और ये हमारी चटनी जो है वो गाढ़ी हो गई है। तो बन गई ना हमारी चटनी बहुत ही सिंपल वे में और बिल्कुल मार्केट स्टाइल में। ये बिल्कुल गाढ़ी हो चुकी है। अब इसे हम निकाल लेंगे। तो फ्रेंड मैंने आज दो तरह की चटनी की रेसिपी शेयर की आप लोगों के साथ। आप लोगों को जो पसंद हो, जिस प्रोसेस से आप लोगों को पसंद हो आप चटनियाँ बनाएं। दोनों का टेस्ट करीब करीब एक ही रहता है, बस थोड़ा सा तरीका बनाने का अलग है। आप देख सकते हैं कि ये मैंने इतनी गाढ़ी रखी है। इसे आप फ्रिज में रख के 2 महीना तक के लिए स्टोर कर सकते हैं। तो फ्रेंड अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आए तो Like करें, कमेंट्स दें, शेयर करें और प्लीज़ Subscribe करें। नीचे के bell icon दबा दें जिससे मेरे नेक्स्ट वीडियो की सारी नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you.